Hello students, welcome to online class, हम आज की क्लास में लेंगे EBS की टेस्ट, तो मैंने बखाया था आपको, देसन नमबर 1st to 4, 1st, 2nd, 3rd and 4, आपने अच्छे से पढ़ाईगी, अच्छे से लर्म लोगे आपको, तो आज की क्लास में हम देखते हैं उसके पल्चा, जिसके आंसर आपको लिखने, ओके मैं समझा के दूँगी, आपको उनके अंसर लिखने हैं, तो चलो, पहले यहां दो, तो देखो, answer the following पच्छा, यालिकि यह जो पच्छा दिये हैं, उनके आपको अंसर लिखने हैं, तो पहले आपको बच्छा को लें, what is the name of your school, आपके स्कुल का नेम क्या है, आपको उसी स स्कुल, यानि कि आपके स्कुल का नेम क्या है, उसके बाद देखो, in which class do you read, यानि कि आप कोन से क्लास में पढ़ते हों, कोन से क्लास में पढ़ते हों आप, तो वो भी आपको यहां पर लिखना है, answer me, उसके बाद देखो, उसके बाद नमबर third, तो third में को सा पच्छा है, देखो, पड़ो, how old are you, यानि कि आपकी age क्या है, आप कितने ही अरस्ते हों, वो आपको यहां पर लिखना है, कोन से नमबर पी पुच्छन में, how old are you, नमबर third का जो पुच्छन है, इसके answer में आपको लिखना है, कि आपकी age क्या है, उसके बाद देखो, name any two external body parts, हमने body parts का लेशन पड़ा था, तो आपको बहुत से body parts से पता है आपको, कुछ external थे, कुछ internal थे, मतलब हमने sense of uncles पी पड़े, पड़े ना, तो उनमें से, कौन से external body parts से, वो आपको यहां पर लिखना है, आप two भी लिखोगे, तो भी चलेगा, लेकिन जितने मैं ने लिखने की करना, ओके, तो आपको समझ मैं, यह जो one, two, three and four culture है, उनके answer आपको अभी लिखने है, और मुझे send कर दो, ओके, तो इतना आप लिखो और मुझे send कर दो, क्योंकि यह test tip, ओके, और जो बच्चे यह test नहीं लेंगे, उनके marks कटेंगे, पता हैं आपको, तो यह total 10 mark की test है, पता हूरी, हैंस, इद मैं अवरी, हैंस.